नमस्कार, Bihar Tak में आपका स्वागत है और मैं हूं सुजीत। तो बिहार में एक बार फिर से सत्ता परिवर्तन होगा। नेताओं के बॉडी लैंग्वेज तो यही कह रहे हैं। आपको याद होगा कि जब एनडीए छोड़कर महागठबंधन में आने वाले थे Nitish Kumar, तो उस समय भी बॉडी लैंग्वेज में उनके बदलाव देखा गया था। और इस बार तो दोनों नेताओं यानी कि Nitish Kumar और तेजस्वी यादव, दोनों नेताओं के बॉडी लैंग्वेज बदले हुए हैं। पिछले एक डेढ़ महीने की बात करें तो इसमें काफी परिवर्तन आ गया है। एक समय था जब महागठबंधन की सरकार बनी थी तो दोनों चाचा भतीजे कंधे से कंधा मिलाकर बिहार के विकास की बात करते थे। Nitish Kumar कहते थे कि आगे अब तेजस्वी यादव को देखना है, लेकिन धीरे धीरे बात जो है बदलती चली गई। बाद में Nitish Kumar ने कहा कि 2025 में तेजस्वी यादव महागठबंधन का नेतृत्व करेंगे। इस बात को लेकर उनकी पार्टी में भी खलबली मची। उपेंद्र कुशवाहा जैसे नेता खुलकर सामने आए। बहुत सारे ऐसे नेता हैं जो अभी सामने नहीं आए हैं, जैसा कि उपेंद्र कुशवाहा का कहना है। लेकिन बहुत उपेंद्र कुशवाहा का कहना है कि जिसके खिलाफ वो लड़ते रहे हैं, समता पार्टी बनाकर, जनता दल यू बनाकर, उन्हीं के साथ, उन्हीं के नेतृत्व में कैसे चुनाव लड़ा जा सकता है। तो ये तमाम बातें हैं। और इधर जो है मुख्यमंत्री के पद को लेकर भी बातें शुरू हो गई हैं। मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने तेजस्वी यादव को भले ही 2025 में नेतृत्व देने की बात कही हो, लेकिन पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी अपने बेटे सुमन कुमार को भी मुख्यमंत्री पद के योग्य उम्मीदवार मानते हैं। उनका कहना है कि उनका बेटा प्रोफेसर है, पढ़ा लिखा है और दलित जाति से आता है, इसलिए वो मुख्यमंत्री का ज्यादा उपयुक्त उम्मीदवार है। अब बीजेपी इसमें जो आग में घी डालने की डालने का जो काम कर रही है, बीजेपी के वरिष्ठ नेता सुशील कुमार मोदी कह रहे हैं कि ये जो बातें हो रही हैं, चाहे वो Sudhakar Singh हो, चाहे वो प्रोफेसर चंद्रशेखर जो कि शिक्षा मंत्री, जिन्होंने रामचरितमानस को लेकर सवाल उठाया था और कहा था कि ये ग्रंथ जो है समाज में नफरत फैलाता है, उन पर कार्रवाई नहीं होना ये साबित करता है कि RJD अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव Nitish Kumar पर मुख्यमंत्री का पद छोड़ने का दबाव बना रहे हैं। निश्चित तौर पर देखिए, जो डील की बात कही उपेंद्र कुशवाहा ने कि क्या डील हुई थी, तो डील में ये बातें भी सामने आई थी कि महागठबंधन की सरकार बनेगी और उसके कुछ महीने बाद सत्ता का जो है ट्रांसफर होगा और तेजस्वी यादव बिहार के मुख्यमंत्री बन जाएंगे। ये RJD का कार्यकर्ता, एक एक कार्यकर्ता बताता था, लेकिन ये चीजें हुई नहीं, तो छटपटाहट तो है। अब स्थिति ये है कि बिहार में कोई भी जो ट्रांसफर पोस्टिंग को ही ले लीजिए, वो पूरी तरह से रुका हुआ है। आयोग का गठन नहीं हो रहा है, बोर्ड का गठन नहीं हो रहा है, ये तमाम चीजें रुकी हुई रुकी हुई है क्योंकि दोनों नेताओं के बीच में तालमेल की भारी कमी है। और ख़ास तौर पर हम देखें तो इधर जो महाअधिवक्ता को की जो नियुक्ति हुई है, सरकार ने की है, उसको लेकर भी मनमुटाव हुआ। हालांकि बाद में इसे इस मनमुटाव को दूर करने की कोशिश की गई, पर लगता नहीं है कि पूरी तरह से ये दूर हो पाया है। और यही कारण है कि तेजस्वी यादव ने दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल से मुलाकात की। ये तमाम बातें जो हैं उससे आप आसानी से समझ सकते हैं कि बिहार की राजनीति की दिशा क्या है और जिस प्रकार से तालमेल का अभाव है महागठबंधन में, तो आखिर ये जो सरकार है ये कितनी दूरी तय कर पाएगी, ये देखना दिलचस्प होगा। आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए नमस्कार।